Hello everyone, welcome to my channel Sheela's kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे banana chips और बहुत ही आसान तरीके से इसे घर पे हम बना करके रेडी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर banana chips आपको थोड़ी सी भी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, banana chips बनाने के लिए मैं यहाँ पर कच्चा केला ली हूँ और कच्चे केले से हम यहाँ पर चिप्स बनाएंगे, यानी कि कच्चा बनाना हमने लिया हुआ है और इसी से बनाएंगे। अब मैं क्या करूँगी, इसके जो छिलके हैं ग्रीन वाला उसको हम निकाल देंगे इस तरह से। और ये कच्चा है फिर भी बहुत ही आसानी से निकल जाता है इस तरह से। तो अगर आपको चाकू से सुविधा नहीं होती है, अच्छे से नहीं निकलता है, तो आप इसको छीलने से निकाल लीजिए, जिससे हम आलू छीलते हैं उससे भी निकाल सकते हैं। और इस तरह से निकाल के ऊपर से इस तरह से कर दीजिए और इसको रख दीजिए। और ज़्यादा हम साथ एक साथ में ज़्यादा नहीं छीलेंगे, मैं दो ही छील के आपको बताऊंगी और दो ही मैं छील के अभी कट करूंगी, क्योंकि इसे छील करके अगर हम रखते हैं तो ये काला पड़ जाता है, इसलिए एक साथ में सभी केले के हम नहीं छीलेंगे। तो मैं यहाँ पर दो छील ली हूँ, देख सकते हैं, और अच्छे से मैंने इसे छील लिया है। अगर थोड़ा सा ग्रीन पार्ट्स रह भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मैंने पूरा अच्छे से निकाल दिया है। इसको मैंने धो लिया है एक पानी और कपड़े से पोंछ ली हूँ। अब हम इसकी स्लाइसेस कट करेंगे। तो देखिए, इस तरह से मैं इसमें कट करूँगी। और ये बहुत पुराना है तो बहुत अच्छे से मतलब बढ़िया नहीं निकल पा रहा है, लेकिन मैं आपको दिखा रही हूँ कि अगर आपके पास चिप्स कटर है तो उससे भी उससे भी आप कट कर सकते हैं बहुत अच्छे से। अगर नहीं है तो मेरे जैसे आप चाकू से भी इसे कट कर सकते हैं और बहुत ही पतले स्लाइसेस निकलेंगे चाकू से भी। तो देखिए, यहाँ पर मैंने उसमें कट करके दिखा रही हूँ कि मुझे पसंद नहीं आ रहे हैं, काफ़ी मोटे दिख रहे हैं। तो मैं यहाँ पर चाकू से आपको कट करके बताऊँगी। और चाकू से भी आप स्लाइसेस कट कर सकते हैं और वो भी बहुत ही पतले, बहुत ही अच्छे। तो देख सकते हैं, इस तरह से मैं चाकू से इसे कट कर रही हूँ। आपको दिख रहा होगा कि कितना पतला स्लाइसेस निकल रहा है। तो इस तरह से आप चाकू से भी स्लाइसेस कट कर सकते हैं, कोई झंझट नहीं है। और आप चाहते हैं तो आप चिप्स मेकर से भी इसे कट कर सकते हैं। तो देखिए, मैं दो केले को यहाँ पर काट के रेडी कर ली हूँ, यानी कि स्लाइसेस कट गए हैं। अब इसे हमें फ्राई करना है। तो तेल गरम होने के लिए मैंने रख दिया था और तेल गरम हो चुका है। एक डाल के मैं चेक कर रही हूँ। तो इससे ज़्यादा हमें तेल गरम करने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा हाई फ्लेम पे गैस को मैंने नहीं रखा है, मीडियम टू हाई फ्लेम पे रखा है। और इस तरह से हम सभी केले के स्लाइसेस को इसमें डालेंगे एक एक करके। आप साथ में भी डाल सकते हैं, लेकिन अच्छा रिजल्ट इससे इसी तरह से मिलता है एक एक डालने के बाद।
तो इसी तरह से मैं सारे स्लाइसेस मतलब इसमें जितना आता है कढ़ाई में उतना ही मैं डालूँगी। दो केले के जो स्लाइसेस हमने कट किया है सारा एक साथ में नहीं डालूँगी। इतना ही डाल के इसे हमें फ्राई करना है तो मैंने डाल दिया है। अब इसको अच्छा ब्राउन होने तक, ज़्यादा ब्राउन भी नहीं, थोड़ा सा गोल्डन होने तक फ्राई करना है, यानी कि क्रिस्पी होने तक। कच्चा नहीं होना चाहिए, क्रिस्पी होना चाहिए, कड़क हो जाना चाहिए, तब हमें इसे निकालना है। तो देख सकते हैं ये थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो चुका है और इतना ही हमें इसे फ्राई करना है। मैं इसको निकाल लेती हूँ और दूसरा बैच भी मैं इसमें डाल दी हूँ। सेम उसी प्रेशर से मैंने इसमें डाल दिया है और इसको भी मैं उसी तरह से फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर मैंने फ्राई कर लिया, इसको मैं निकाल रही हूँ, लेकिन ये थोड़े से वाइट आपको दिख रहे होंगे। तो अगर इस तरह के आप निकाल रहे हैं तो समझ ली कि अच्छा नहीं है। ये क्या होता है, अभी आपको क्रिस्पी दिखेगा, लेकिन आधे घंटे के बाद में, पंद्रह बीस मिनट के बाद में ये सौगी हो जाता है। डब्बे में करके रखें या कहीं भी भी रखें, ये सौगी हो जाता है। इसलिए हमें इसको थोड़ा सा गोल्डन करना ज़रूरी है। तो मैं थोड़ा गोल्डन करी हूँ और थोड़ा सा वाइट करी हूँ, क्योंकि मुझे ज़्यादा दिन तक इसे रखना नहीं है। बच्चे खा के ख़त्म कर देंगे और आपको बताना भी था, इसलिए मैं इस तरह से दोनों बैच को निकाली हूँ। तो इसी तरह से चार केले से मैंने यहाँ पर चिप्स बना करके सभी रेडी कर लिया है फ्रेंड्स। और एक बैच मैंने निकाला, यहाँ पर दूसरा बैच मैं डाल रही हूँ। तो इसी तरह से सारे मैंने निकाल कर यहाँ पर रख लिया है। और देख सकते हैं काफ़ी ये कुरकुरा क्रिस्पी बना हुआ है, आपको आवाज़ भी आ रही होगी।
सकते हैं कितना हमारा ये बढ़िया बनके रेडी हो चुका है।
तो देख सकते हैं इस तरह से मैंने सारे banana chips बना करके मैं रेडी कर ली हूँ, देख सकते हैं।
इस तरह से।
और ये देखिए, देखिए इसकी खनक इस तरह के क्रिस्पी होना चाहिए, यानी कि कड़क होना चाहिए, नहीं तो अच्छे नहीं लगते हैं। और एक बात यहाँ पर मैं आपको आगे बताऊँगी, यहाँ पर मैं मसाले बता देती हूँ कि आपको थोड़ा सा चटपटा खाना होगा तो आप यहाँ पर थोड़ा सा काला नमक ले लें, आधा चम्मच चाट मसाला मैं ले रही हूँ और आधा चम्मच से भी कम मैं यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ। आप लाल मिर्च भी ले सकते हो। अगर आपके बच्चे मिर्ची नहीं खाते हैं तो आप यहाँ पर काली मिर्च के काली मिर्च के पाउडर भी थोड़ा सा डाल सकते हैं। सभी मसाले को मिक्स कर लेंगे और मैं एक चम्मच निकाल के रखती हूँ साइड में और इसको मैं ऊपर से डालूँगी। अब इसके अंदर हम चिप्स डाल देंगे। इस तरह से सभी चिप्स को डाल देंगे उसके अंदर और ऊपर नीचे करके इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि सभी जो नमक है, मसाले हैं, सारे चिप्स के ऊपर भी लग जाए इस तरह से। तो ऊपर नीचे आपको अच्छे से कर लेना है और करके हम क्या करेंगे, इसको पंद्रह बीस मिनट आप बाहर रखें और नहीं तो डायरेक्ट आप एयर टाइट कंटेनर में इसे डाल करके रख सकते हैं।
तो ये हो गया फ्रेंड्स, हमने पूरा आपको बता दिया प्रोसेस। अब मैं आपको बताती हूँ, कच्चे केले से मैंने आपको बताया, लेकिन थोड़े से जो पीले हो जाते हैं, नहीं तो अच्छे से पके होते हैं और नहीं तो अच्छे से कच्चे होते हैं, उस टाइप के आपके पास केले हैं तो उसके भी बहुत ही बढ़िया चिप्स बनता है। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और फ्राई करने के लिए देखिए यहाँ पर मैं बता देती हूँ, इसे कोकोनट ऑयल में फ्राई किया जाता है, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। केरला में आप सर्च कीजिएगा, केरला में इसे कोकोनट ऑयल में ही फ्राई किया जाता है और बहुत ही काफ़ी टेस्टी लगता है। तो एक बार ट्राई कीजिए।